booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। आज शनिवार है, यानी कि कोई लेखक, चित्रकार या किसी किताब से मिलने का दिन है। चलिए आज मिलते हैं किताब से book recommendation में। तो आज कौन सी किताब के बारे में हम बात करने वाले हैं? हाँ, वो किताब है, हाँ हाँ, ना ना, अरे नहीं नहीं, किताब का शीर्षक है Hanji Naji. अभी आप सोचेंगे ये कैसा नाम है। पहले आप किताब का मुखपृष्ठ तो देखिए, यानी कि टाइटल पेज। अभी इस टाइटल पेज में आपको क्या-क्या दिख रहा है? किताब का शीर्षक Hanji Naji, और ये जो चित्र है वो है Hanji Naji का। इस किताब के लेखक है swayam prakash, चित्र बनाए हैं अतनु रॉय। तो क्या है इस किताब में? इस किताब में तीस छोटी-छोटी कहानियां हैं। इनमें से थोड़ी कहानियां आपने शायद पहले सुनी होगी, लेकिन लेखक swayam prakash जी की कलम की जो हंसा देने वाली स्टाइल है ना, उसमें ज्यादा मजा है। देखना चाहोगे कि swayam prakash जी कौन है? ये है swayam prakash जी, हिंदी के एक प्रसिद्ध कहानीकार। वे बच्चों से दुनिया के हर मसले पर बातचीत करते हैं। वे बराबरी की भाषा में उनसे बात करते हैं और उन्हें कई सारे पुरस्कार मिले हैं। इस किताब में हाजी और नाजी ये दो लोग अलग-अलग किरदार निभाते हैं। उनका संभाषण, उन दोनों के बीच के प्रसंग हंसी की फुलझड़ी उड़ा देते हैं। ये सब लेखक की लिखाई का करिश्मा है। अभी आप कहोगे जरा झलक तो दिखाइए किताब की तो मालूम पड़े हमें। हाँ हाँ, तो ये लीजिए। ये एक कहानी है वसीयत। हम्म, वसीयत यानी कि विल। क्या कहानी है देखते हैं। हाँ, और ये तीस कहानियां मैक्सिमम एक या दो पेज की ही है, उससे ज्यादा नहीं है पन्ने हर कहानी के। तो शुरू करते हैं कहानी वसीयत, एक झलक दिखाने के लिए। हाजी और नाजी बचपन के दोस्त थे और धंधे में साझीदार भी, यानी कि पार्टनर्स। लेकिन हाजी बीमार पड़ गया। बीमारी लाइलाज थी। डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। हाजी मृत्युशैया पर पड़ा था और नाजी ने उसे एक मिनट के लिए भी अकेला नहीं छोड़ा। चौबीसों घंटे उसका ख्याल रखा, किसी और को हाथ भी नहीं लगाने दिया। एक सुबह हाजी बोला, यार लगता है मेरा समय आ गया है। अरे ऐसा क्यों कहते हो, ऊपर वाले पर भरोसा रख। तू मेरा एक काम करेगा? हाँ हाँ बोल। मेरी अंतिम इच्छा पूरी करेगा क्या? हाँ हाँ जरूर बताना।
देख, ऐसा करना, मेरे जाने के बाद ये मकान सोहन लाल को दे देना। सोहन लाल को? वो तो पागल है, खुद को तो संभाल नहीं पाता, इस इतने बड़े मकान को क्या संभालेगा? ऐसा करेंगे, मकान सोहन लाल को नहीं, मोहन लाल को दे देंगे। अच्छा ठीक है। अ, मेरी सोने चांदी की जो दुकान है पुरानी मंडी में, वो रमेश को दे देना। यार रमेश रहता है सिंगापुर में, वो कैसे दुकान संभालेगा? मेरे ख्याल से दुकान रमेश को नहीं, सुरेश को देना ठीक रहेगा। अच्छा तो फिर ऐसा करना, मेरे बैंक में जो भी पैसा है सब मेरी पत्नी कमला को दे देना। यार बुरा मत मानना, पर कमला भाभी के हाथ में इतना पैसा देना ठीक रहेगा? अगर ये पैसा कमला भाभी को देने की बजाय उनकी बहन सरला जी को दे दिया जाए तो ज्यादा अच्छा नहीं रहेगा? अचानक हाजी पलंग पर उठकर बैठा और नाराज होते हुए बोला, एक बात बता, मर कौन रहा है, तू या मैं? ऐसी होगी छोटी-छोटी कहानियां। और एक कहानी है जिसका शीर्षक है धुलाई, जिसमें दुकानदार है हाजी और ग्राहक है नाजी। नाजी कुछ और समझते हैं और दुकान किसी और चीज की होती है, और फिर जो गलत फहमी की धमाल। और एक कहानी है बेरोजगार। इसमें हाजी और नाजी दोनों बेरोजगार थे, फिर दोनों कैसे कैसे उटपटांग कामों के लिए भी हाँ बोल देते हैं। आगे क्या होता है, इसके लिए तो किताब पढ़ना बहुत जरूरी है। ऐसी तो और 27 कहानियां हैं, लेकिन लेखक के साथ साथ चित्रकार अतनु राय का योगदान भी काफी है। हम्म, ये है अतनु राय। हांजी के बात करते समय के हाव भाव, उनकी हेयर स्टाइल, टोपी, दाढ़ी, ये सब का मजा अतनु राय के चित्र हमें देते हैं। थोड़ा सा अतनु राय जी के बारे में भी जाने। अतनु राय के चित्र अलग से पहचान में आते हैं। उनके चित्र अपने ह्यूमर, कंपोजिशन, रंग, रेखाओं की लय आदि के साथ देखने वाले के लिए एक अनूठा अनुभव होते हैं। उन्होंने मैजिकल इंडियन मिथ्स और टेल्स जैसी कई किताबों का तोहफा बच्चों को दिया है। उन्हें कई पुरस्कार भी मिले हैं। तो आप देखेंगे ना जरूर अतनु राय की चित्रकला। अंत में देखते हैं किताब का अंतिम पन्ना। हाँ, अंतिम पन्ना मतलब अरे जैसे किताब का टाइटल पेज रहता है ना, जिसमें किताब का नाम होता है, किताब के लेखक का नाम है, वैसे ये है अंतिम पन्ना, सबसे अंतिम। उसमें भी एक चुटकुला लिखा है, सुनना चाहोगे?
चंद्रमा पर पहला पैर रखने वाला मनुष्य कौन था? अध्यापक जी ने नाजी से पूछा। नील आर्मस्ट्रॉन्ग, नाजी ने जवाब दिया। शाबाश। और दूसरा पैर रखने वाला कौन था? अध्यापक जी ने पूछा। दूसरा पैर भी उसी ने रखा होगा, उसे वहां कोई लंगड़ी खेलने तो भेजा नहीं था। ये तो सिर्फ एक झलक थी, बाकी कहानियां भी हमें बहुत हंसी से लोट-पोट करती है। Hanji Naji किताब Ektara publication की पेशकश है। ये किताब ऑनलाइन मंगाने के लिए कुछ वेबसाइट्स हमने कहानी के डिस्क्रिप्शन में दी है। तो कैसा लगा मिलके Hanji Naji से? और ऐसी हमारी मनपसंद किताबों के बारे में जानने के लिए आप आते रहिए booksthatspeak पर, YouTube और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं और किसी शनिवार के दिन। हमारी कहानियां तो आप हर सोमवार गुरुवार तो सुनते ही हो ना। मिलते हैं, बाय, शुक्रिया।